हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है सभी लोगों का आज के लेक्चर में। क्या मेरी आवाज आ रही है? जल्दी फटाफट से बता दो, एकदम गर्म पानी है। हम्म, क्या मैं दिखाई दे रहा हूं? तो जैसा कि आप लोगों को पता है, आज से नए चैप्टर की शुरुआत हो रही है। इस चैप्टर का नाम है जीओसी, और जीओसी में आज हम पढ़ेंगे इफेक्ट्स और उसमें कवर करेंगे इंडक्टिव इफेक्ट। भारी मात्रा में लोग जुड़ चुके हैं हमारे साथ, आज 3 करोड़ लोग जुड़े हुए हैं। सोनू, आयुष, अश्विनी, रोहित, अक्षिता, पंकज, क्या बात है भाई, ये बड़ा, राहुल, अर्पिता, रोशन। चलो बेटा स्टार्ट कर रहे हैं जीओसी का लेक्चर नंबर 1। तैयार है एकदम, कॉपी पेन लेके बैठे हो, मूड आगे तो नहीं आ गए? चलो भाई स्टार्ट कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है टुडेज गोल अपना है inductive effect and its application. लेकिन इससे पहले हमें जरा समझना होगा कि रिएक्टिव इंटरमीडिएट्स क्या होते हैं। कभी भी कोई भी ऑर्गेनिक रिएक्शन जब होती है तो किस पाथ से जाती है, एक जनरल रिएक्शन उसकी बात करें। सबसे पहले होता है बेटा रिएक्टेंट। क्या होता है? रिएक्टेंट। रिएक्टेंट में हम डालते हैं रिएजेंट। क्या डालेंगे बेटा? रिएजेंट। तो रिएक्टेंट में आप मिलाओगे रिएजेंट, क्या बनेगा? क्या बनेगा? रिएक्टिव इंटरमीडिएट बनेंगे। और रिएक्टिव इंटरमीडिएट बनने के बाद बनते हैं प्रोडक्ट्स एंड बाय प्रोडक्ट्स। तो प्रोडक्ट्स बनेंगे और कुछ बाय प्रोडक्ट्स बनेंगे, ठीक है। तो एक जनरल ऑर्गेनिक रिएक्शन की अगर हम बात करें तो इस तरीके से होती है। अब हम रिएक्टिव इंटरमीडिएट क्या-क्या बना सकते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। पहले आप एक जनरल ऑर्गेनिक रिएक्शन को नोट कर लीजिए, फिर हम यहां पर इंटरमीडिएट क्रिएशन की बात करेंगे कि किस किस टाइप की बॉन्ड ब्रेकिंग से कौन से टाइप का इंटरमीडिएट बनता है। फटाफट से नोट करो। चलें आगे।
कर लिया, लिख लिया, वेरी गुड। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अब ये जो क्रिएशन होता है इंटरमीडिएट का वो कैसे होता है, ध्यान से देखना। मान लो मेरे पास कोई रिएक्टेंट दिया हुआ है, सपोज इस तरीके से मैंने लिख दिया। अब इस रिएक्टेंट में बॉन्ड ब्रेकिंग कैसे कैसे हो सकती है, उसी से ही तो इंटरमीडिएट क्रिएट होते हैं ना। तो बॉन्ड ब्रेकिंग कुछ ऐसी हो सकती है कि मान लीजिए, मान लीजिए कि ये दोनों इलेक्ट्रॉन, ये दोनों इलेक्ट्रॉन ए रख ले। अगर ये दोनों इलेक्ट्रॉन ए रख ले तो कैसा दिखेगा, इस कार्बन के पास अब इलेक्ट्रॉन बचेंगे नहीं, यहाँ क्या आ जाएगा, प्लस चार्ज, और ए पर क्या आ जाएगा भैया, दोनों इलेक्ट्रॉन रख लिए तो लोन पेयर के साथ माइनस चार्ज, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ले लिया उसने, ठीक है। तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन ए ने ले लिए। और ध्यान रखना ऑर्गेनिक रिएक्शन में जब कभी भी एरो ऐसे जाएगा ना तो एरो के हेड पे नेगेटिव और टेल पर पॉजिटिव होता है। ये बहुत बड़ी बात बोल दी मैंने जिंदगी की, ठीक है, तो इसके बारे में आप ध्यान रखिएगा। तो जब कभी भी ए दोनों इलेक्ट्रॉन रख लेगा तो क्या क्रिएट हो रहा है, कार्बोकेटायन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ऐसा भी तो हो सकता है, कैसा, ऐसा देखो, अगर ये दोनों इलेक्ट्रॉन कार्बन रख ले, कार्बन रख ले तो कैसा दिखेगा तुम्हें, सी, दोनों इलेक्ट्रॉन इस पर आ गए, नेगेटिव चार्ज प्लस ए पर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव, एरो का टेल उधर है, ठीक है। तो अगर ऐसा दिखेगा तो इसको बोले कार्बेनायन, इनके नाम भी लिखेंगे हम। इसका नाम है बेटा कार्बोकैटायन और इसका नाम है कार्ब एनायन। और ऐसा भी तो हो सकता है, कैसा, ऐसा कि आपका जो बॉन्ड है वो एकदम बीच से ब्रेक करे। अगर ये बॉन्ड ऐसे ऐसे ब्रेक करता है, कैसे कैसे, ऐसे ऐसे, तो क्या होने वाला है, ये वाला इलेक्ट्रॉन अपना वापस ले लेगा और ये अपना इलेक्ट्रॉन वापस ले लेगा, तब आपको दिखेगा ऐसा और ऐसा। इसको बोलते हैं फ्री रेडिकल या कार्बन फ्री रेडिकल। क्या बोलते हैं, फ्री रेडिकल या फिर कार्बन फ्री रेडिकल। अब ये जो स्टार्टिंग की दोनों टाइप की बॉन्ड ब्रेकिंग है, ये 1 और ये 2 और ये 3 लिख रहा हूँ, तो 1 और 2 जिस टाइप की बॉन्ड ब्रेकिंग है इसको बोलते हैं heterolytic bond breaking, heterolytic bond breaking या क्लीवेज। और, और इसका नाम है होमोलिटिक, होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग और क्लीवेज, ठीक है, फटाफट से नोट कर लो, ये इंटरमीडिएट क्रिएशन हो सकता है। और ये वाले जो बॉन्ड बनते हैं, ये वाले जो बॉन्ड टूटते हैं, बनते नहीं, ये वाले जो बॉन्ड टूटते हैं वो कैसे टूटेंगे, ये हेट्रोलिटिक और ये होमोलिटिक, ठीक है। चलिए फटाफट से नोट कर लीजिए, फिर आगे चलते हैं। लिख लो तो बता देना बेटा जल्दी से। पंचसी कह रही है सर जी आइसोमेरिज्म के सारे क्वेश्चन बनाए। थैंक यू सो मच बेटा, यही तो चाहिए था हमें। डन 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 डन, वाह क्या बात है। चलिए आगे बढ़े क्या, वेरी गुड। अब हम बात करेंगे इफेक्ट्स की। ये तो हमने इंटरमीडिएट देख लिया कैसे कैसे जनरेट होते हैं, अब इनमें कुछ इफेक्ट भी लगते हैं, तो कैसे इफेक्ट लगते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। दो टाइप के इफेक्ट होते हैं, एक होता है परमानेंट इफेक्ट जो हमेशा मॉलिक्यूल में लगता है परमानेंट, और एक होता है टेम्पोरेरी। टेम्पोरेरी कब लगता है? जब रिएजेंट डालते हो, सही है, हाँ, व्हेन रिएजेंट इज एडेड। तो जब तुम रिएजेंट डालते हो तो कौन सा इफेक्ट लगता है? टेम्परेरी। और जो मॉलिक्यूल में हमेशा ऑपरेट होते हैं वो क्या लगता है? परमानेंट होता है, ऑलवेज ऑपरेट, कोई रिएजेंट डालने की जरूरत नहीं है। अब ये जो परमानेंट इफेक्ट है इसको हमें डिस्कस करना है। परमानेंट इफेक्ट कौन कौन से होते हैं बेटा, ध्यान से देखो। पहले नंबर पे लिखेंगे इंडक्टिव इफेक्ट। पहला नंबर क्या है बेटा? Inductive effect. सेकंड नंबर पे लिखेंगे हाइपर कंजुगेशन। क्या लिखेंगे? हाइपर कंजुगेशन। और थर्ड नंबर पे लिखेंगे रेजोनेंस या मेसोमेरिक इफेक्ट, ठीक है। तीसरे नंबर पर आएगा रेजोनेंस और मीजोमेरिक।
और टेम्परेरी इफेक्ट में होता है आपका इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट। तो एक एक करके इन इफेक्ट को हमें डिस्कस करना है और रिएक्टिव इंटरमीडिएट में और भी कई एप्लीकेशन जहां जहां होते हैं वो डिस्कस करने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आज की जो बात होगी हमारी पूरी क्लास में वो इंडक्टिव इफेक्ट की बात होगी, और धीमे धीमे जैसे जैसे लेक्चर आगे बढ़ते जाएंगे ये सब पढ़ते जाएंगे। क्या बात है, शायरी हो गई तो। जैसे जैसे लेक्चर आगे बढ़ते जाएंगे ये सब पढ़ते जाएंगे। क्या बात है, नोट कर लो फटाफट से। नवीद कह रहे हैं सर क्या लोन पेयर और नेगेटिव चार्ज दोनों लिखने होते हैं? लिखना चाहो लिख दो, नहीं लिखना चाहो तो भी अंडरस्टूड होता है कि हाँ लोन पेयर होगा। रिएजेंट का क्या काम होता है? क्या बात है अभिषेक जी, रिएजेंट का काम होता है रिएक्टेंट के साथ रिएक्शन करना, और वो सिर्फ तभी लगेगा जब इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट हम पढ़ेंगे। ये खारा समंदर मेरा खुदा है। शिद्दत बना लूं तुझे। लिख लो तो बता देना बेटा, जल्दी से आगे बढ़ेगी फिर हम। चलें क्या आगे बढ़े क्या? चलो बहुत बढ़िया, लिख लिया होगा इतने में तो एक मिनट में। चलो सबसे पहले आ जाओ जरा इंडक्टिव इफेक्ट के बारे में कुछ पॉइंट्स पढ़ लेते हैं अपन। आओ क्या कह रहा है भैया, इनका कहना है ऑपरेट टू सिग्मा बॉन्ड, ये हमेशा सिग्मा बॉन्ड में लगता है। दूसरा पार्शियल चार्ज डेवलपमेंट, यहां कोई एक्चुअल चार्ज नहीं डेवलप होता, मतलब यहां बॉन्ड ना बनते हैं ना टूटते हैं, ठीक है। तीसरा डिस्टेंस पर डिपेंड करता है ये इफेक्ट, किस पर डिपेंड करता है? डिस्टेंस पर। जैसे जैसे दूर जाते जाएंगे इफेक्ट डिमिनिश होता जाएगा, कम होता जाएगा। और थर्ड कार्बन एटम के बाद हम इसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो सर ये जरा समझा भी दो, ठीक है, अभी तो आपने पढ़ दिया, आओ जरा समझते हैं। मान लीजिए मेरे पास एक मालिक्यूल है, ध्यान से सुनना आप जरा। मेरे पास क्या है बेटा, एक मालिक्यूल। क्या है इसका नाम, क्या नाम है, क्या नाम है? इथेन नाम है, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं कि बेटे बेटे ये वाला जो बॉन्ड है बताओ ये पोलर है कि नॉन पोलर है? बोले ये बॉन्ड पोलर है या नॉन पोलर है? आप एकदम चिल्ला चिल्ला के चौराहे पे खड़े होके बोल सकते हो कि ये नॉन पोलर है। क्यों? ये दोनों कार्बन सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले हैं। क्लियर एकदम?
क्लियर एकदम? ठीक। तो ये नॉन पोलर है, मतलब इसका dipole moment, dipole moment mu क्या है? जीरो है। क्या है? जीरो है। लेकिन अगर मैं कुछ कुछ ऐसा कर दूं, देखना जरा, अगर मैं यहां से H हटाकर Cl लगा देता हूं, समझना बात को, अगर मैं यहां से H हटाकर Cl लगा देता हूं तो अब कुछ कुछ होता है। देखना जरा ध्यान से क्या होना है यहां पर। जो क्लोरीन दिख रहा है ना आपको, ये Cl, बताओ जरा Cl क्या करेगा? खींचेगा। Cl बोलेगा इस कार्बन से, भैया अब हम आ गए हैं, दीजिए। इलेक्ट्रॉन खींचेगा कौन? Cl। जब इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो अपने ऊपर कौन सा चार्ज डेवलप करेगा? Partial negative. मैं पार्शियल क्यों लिख रहा हूं? बॉन्ड टूटता नहीं है, अगर टूट जाता तो एक्चुअल चार्ज आते, नहीं टूटता तो पार्शियल चार्ज आता है। तो ये खींचेगा, बोलेगा डेल्टा नेगेटिव ले लिया हमने, तो इसके ऊपर क्या क्रिएट करेगा? डेल्टा प्लस। तो मैं इसको लिख रहा हूं delta 1 plus, delta 1 plus ऐसा लिख रहा हूं। तो ये क्या करेगा? ये बोलेगा भैया खींचो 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 खींचो, तो ये क्या करेगा? अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचेगा। तो इसको इलेक्ट्रॉन की कमी सी महसूस होगी, होता है ना, कमी सी महसूस होगी इस कार्बन को। अब इसको इलेक्ट्रॉन की कमी अगर महसूस होगी तो ये बोलेगा इससे चुपके से, हाँ भाई है कुछ व्यवस्था, ये बोलेगा है। तो ये क्या करेगा? इस वाले से खींचेगा कि यार हमसे तो क्लोरीन खींच रहा, तुम थोड़ी हेल्प कर दो, भाई भाई हम लोग, है ना। तो यहां आ जाएगा डेल्टा टू प्लस, और इतना तो पक्का है कि delta 1 plus is greater than delta 2 plus. क्यों? क्लोरीन इसके पास लगा है तो क्लोरीन इससे ज्यादा खींचेगा, ये दोनों भाई भाई है तो थोड़ी हेल्प करेगा बस, ज्यादा नहीं, थोड़ी हेल्प करेगा। तो डेल्टा 1 प्लस ज्यादा होगा डेल्टा 2 प्लस से। और जैसे ही ऐसा हुआ तो बेटा जरा ध्यान से देखना, चार्ज डिफरेंस क्रिएट हो गया, और चार्ज डिफरेंस क्रिएट हो गया, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि ये बॉन्ड जो कि पहले नॉन पोलर था, अब क्या बन चुका है? पोलर बन चुका है। क्यों? अब इसका डाइपोल मोमेंट जीरो नहीं होगा। यही तो है इंडक्टिव इफेक्ट। तो क्लोरीन ने अपना इफेक्ट इंड्यूस कर दिया किस पर? कार्बन की चेन पर। क्लोरीन ने अपना इफेक्ट इंड्यूस कर दिया किस पर? कार्बन की चेन पर। समझे बात को? अब जरा सा चार पॉइंट पढ़ेंगे फिर से, आओ। Operate to sigma bond, sigma bond में लग रहा है, बिल्कुल सही बात है। पार्शियल चार्ज डेवलप हो रहे हैं, बहुत बढ़िया, क्योंकि ना तो बॉन्ड टूटते हैं ना बनते हैं। डिस्टेंस पे डिपेंड कर रहा है, यस। देखो सीएल का इफेक्ट इस वाले कार्बन पर ज्यादा, इस पर कम, आगे चलोगे और कम, आगे चलोगे और कम, तीसरे के बाद तो मान लेते हैं कि नेग्लेक्ट कर दिया अपन ने इसको, ठीक है। अब आप ये सारा नोट करो और फिर हम धीमे धीमे आगे बढ़ेंगे, साथ में जुड़े रहना, साथ नहीं छोड़ना है, ठीक है। नोट कर लो, नोट कर लीजिए सर।
लिख लो तो बता देना। बस मुझे चाहती हो, कहो ना कहो मुझको सब कुछ पता है। चलें आगे। दे दनादन, बहुत बढ़िया। चलिए जरा इंडक्टिव इफेक्ट में हम बात कर लेते हैं प्लस आई और माइनस आई की। तो देखना जरा प्लस आई और माइनस आई की अगर मैं बात करूँगा, मेरे पास कोई कार्बन की चेन है, समझना जरा बात को, मेरे पास ये कार्बन की चेन है और यहाँ मैंने कोई ग्रुप लगा दिया जी, क्या लगा दिया? जी ग्रुप लगा दिया, ठीक। यहाँ भी हम ऐसा ही कुछ करेंगे, यहाँ मैंने क्या लगा दिया? जी ग्रुप लगा दिया। तो अब ये जो जी ग्रुप है ये दो काम कर सकता है, या तो इलेक्ट्रॉन दे सकता है या इलेक्ट्रॉन खींच सकता है, या तो देगा या खींचेगा, ठीक है, या तो देगा या खींचेगा। अगर ये वाला ग्रुप, कौन सा ग्रुप, ये वाला ग्रुप इलेक्ट्रॉन देता है, अगर देगा तो इस पर क्या क्रिएट करेगा? माइनस क्रिएट करेगा। और ये माइनस क्या होगा, जैसे ही ये इसको देगा ये बोलेगा बल्ले बल्ले मजा आ गया, आगे दे दो, ये बोलेगा बल्ले बल्ले कम मजा आया, आगे दे दो, ये बोलेगा ठीक है मजा आया, वैसा। तो धीमे धीमे इफेक्ट क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। और इतना तो पक्का है कि इस पर एकदम भरपूर मजेदार काम है इसका, डेल्टा वन नेगेटिव, फिर डेल्टा टू नेगेटिव और फिर डेल्टा थ्री नेगेटिव। तो इस जी वाले ग्रुप ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिए, किसको, कार्बन की चेन को। जी वाले ने दे दिए क्या, इलेक्ट्रॉन, है कार्बन की चेन पर। तो इस टाइप का इफेक्ट होता है प्लस आई। ऐसे एटम या ग्रुप, ध्यान से सुनना बेटा, ऐसे एटम या ग्रुप जो इलेक्ट्रॉन देते हैं कार्बन की चेन पर नेगेटिव डेवलप करते हैं, उन ग्रुप को बोलते हैं प्लस आई ग्रुप, और इस इफेक्ट का नाम है प्लस आई इफेक्ट। तो ये जो जी ग्रुप है इसको बोलते हैं प्लस आई ग्रुप और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप और इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप, ठीक है। इसका फुल फॉर्म लिखो, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, और इसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप।
ठीक है, ये कहानी है। और इस इफेक्ट का नाम है प्लस आई इफेक्ट। अब आपको कैसे पता चलेगा कि सर ये वाले प्लस आई हैं? आपको कैसे पता चलेगा कि सर ये वाले प्लस आई हैं? क्या बात कर रहे हो, साउंड प्रॉब्लम हो रही है क्या? ऐसा तो नहीं लग रहा मुझे, ऐसा है क्या? अब सही आ रही है क्या? क्या अब सही आ रही है? चलो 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 चलो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक है, आ रही आ रही आ रही है। तो ऐसे एटम या ग्रुप जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं किसको? कार्बन की चेन को, उनको क्या बोलते हैं अपन? प्लस आई ग्रुप। और इफेक्ट का नाम क्या है? Plus I effect. Similarly minus I के बारे में अगर हम डिस्कस करेंगे तो ध्यान से देखना, मैंने ऐसा ग्रुप लगा रखा है यहाँ पे, कैसा? ऐसा देखो, अगर ये जी वाला ग्रुप अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचता है, अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचता है, तो इस पर क्या डेवलप करेगा? डेल्टा वन प्लस। यही वाला एग्जांपल मैंने यहाँ पर समझाया था आपको, ठीक है। तो ये क्या डेवलप करेगा? डेल्टा वन प्लस। ये इससे खींचेगा, ये इससे खींचेगा, ऐसा, और चार्ज का डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। और इस टाइप के ग्रुप जो होते हैं जी वाले, इनको बोलते हैं माइनस आई ग्रुप और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप और electron seeking group, electron withdrawing group. पगले हो तुम लोग, पता है, इतनी बढ़िया बेहतरीन आवाज आ रही है, कह रहे हैं साउंड प्रॉब्लम। कम सुनाई दे रहा है क्या तुम लोगों को आजकल? हम्म, बचपन में गिर गए थे क्या किसी एंगल पे? <laughs> चले आगे बढ़े। तो ऐसे एटम या ग्रुप जो इलेक्ट्रॉन देते हैं, कार्बन की चेन पर नेगेटिव क्रिएट करते हैं, उनको बोलते हैं प्लस आई, और जो कार्बन की चेन पर प्लस क्रिएट करते हैं उनको बोलते हैं माइनस आई। ठीक है, क्लियर है? अब तुम्हें ये ग्रुप के बारे में कैसे पता चलेगा? ये ग्रुप की कुछ सीरीज होती है, पावर के अकॉर्डिंग निकाल ली गई है, ठीक है। साइंटिस्ट लोगों ने इस पे काम किया और हमें बता दिया है कि ये वाली प्लस आई सीरीज होती है, ये वाली माइनस आई सीरीज होती है। बस इतना आपको याद करना होता है कि कौन से खींचते हैं, कौन से डोनेट करते हैं, ठीक है। फटाफट से नोट करो, फिर मैं आपको सीरीज बताता हूं।
क्या करूँ हाय? लिख लो तो बता देना मालिक। डन। लिखते बहुत तेज हो तुम लोग, वाह क्या बात है। आइए जरा प्लस आई पावर की सीरीज लिखेंगे। पहला सीरीज ऐसा, सी एच टू माइनस अगर लगा, देखो ये बॉन्ड छोड़ने का मतलब है यहाँ कार्बन की ऐसी ऐसी चेन जुड़ी होगी, ये बॉन्ड छोड़ने का मतलब है यहाँ कार्बन की ऐसी ऐसी चेन जुड़ी होगी, है ना। तो C H two minus group की पावर सबसे ज्यादा, फिर एन एच माइनस, फिर ओ नेगेटिव, फिर सी ओ नेगेटिव, फिर 3 डिग्री अल्काइल, फिर 2 डिग्री अल्काइल, फिर 1 डिग्री अल्काइल, फिर सुपर प्राइमरी वाला मिथाइल, ऐसा। और दूसरा ट्रिटियम, जब भी आइसोटोप आ जाएगा तो आइसोटोप में जिसका मास नंबर ज्यादा उसकी प्लस आई पावर ज्यादा होती है। और ये सब किसके रेस्पेक्ट में निकाले गए? हाइड्रोजन के रेस्पेक्ट में निकाले गए। मैंने यहाँ H भले ही लिख दिया, इसका मतलब ये नहीं कि हाइड्रोजन प्लस आई पावर दिखा रहा है, हाइड्रोजन जो है उसके रेस्पेक्ट में निकाले गए, डायपोल मोमेंट का क्राइटेरिया लगाया गया, उतना दिमाग आपको लगाना भी नहीं है, सीरीज याद करनी है, इसके एप्लीकेशन में दिमाग लगाना जितना भी है आपके पास, ठीक है। तो हाइड्रोजन से ज्यादा पावर इसकी है, हाइड्रोजन का कोई आई नहीं है, ध्यान रखना। H का नो इंडक्टिव, H के रिस्पेक्ट में ही निकाला गया है। अब ये मत बोलना सर प्लस आई में लिख दिया, मैंने तो कंपेयर कराया इसके साथ, माइनस आई में भी लिखूँगा इसको क्योंकि कंपेयर करा रहे हैं H के साथ, है ना। तो H का नो इंडक्टिव, जीरो इंडक्टिव मानते हैं, और उसके बाद बाकी सारे ग्रुप का याद कर लेते हैं और फिर सवाल करते हैं, ठीक है। तो C H two minus, N H minus, O minus, C O minus, 3 degree, 2 degree, 1 degree और मिथाइल। इसकी डिग्रियाँ में अगर आपको लिखना है तो ऐसे लिख सकते हो M E three C, M E two C H, M E C H two, ठीक है, और ये खुद एम ई है। फटाफट से नोट करेंगे, प्लस आई पावर याद करेंगे और फिर हम आगे बढ़ेंगे। अभी तुझे पढ़ना नहीं है, अभी अलग ही चल रहा है, कह रहा अंजलि झूठ मत बोलो बेटा, पढ़ लो, नहीं तो अंजलि घर के बाहर सिलेंडर उठाने पड़ेंगे, ध्यान रखना। पढ़ाई करो भाई, नहीं तो कुछ भी जीवन में करने के लिए बचोगे नहीं। घर वाले तुम्हारा इतना जो है उम्मीदों के साथ तुम्हें ज्वाइन कराया है, तुम यहाँ बकवास कर रहे हो, हैं? एक ही तो तुम्हें मौका मिला है, एक चांस है, आखिरी चांस है, उसको तुम भुना लो भाई। इतनी मेहनत कर रहे हैं तुम्हारे साथ, कंटेंट भी आपको प्लस वन लेवल का मिल रहा है, फिर भी तुम्हें नहीं पढ़ना है, तुम्हें अंजलि चाहिए। पागल ही है भाई।
चलें आगे, थोड़ा तो सोचो भाई, कम से कम उनके लिए सोचो जिन्होंने तुम्हें पैदा किया यार, माँ बाप तुम्हारे, उनको अगर तुम डॉक्टर बनोगे तो उनको कितना अच्छा लगेगा। सोच रहे हो तुम उनकी खुशी के लिए कुछ कर सकते हो? इतना कर दो बस उनके लिए कि डॉक्टर बन जाओ। चले आगे बढ़े, चलें क्या? लिख लो, लिख लो, जल्दी लिख लो, फटाफट लिखो, फिर हम आगे बढ़ेंगे। चलें? हम्म, आओ जरा माइनस आई पावर लिखते हैं। पहले मैं ये लिख दूं फिर इसकी ट्रिक बता दूंगा। ना फरहान, ना ऋतिक शाहरुख, ना हिमेश, ना ओमपुरी सलमान, साइना अली की कार में फादर कलेक्टर, बेटा इंस्पेक्टर और अल्कोहल की मम्मी अल्काइन नहीं है, बेंजीन है। अब देखिए जरा कैसे याद करना है इसको, लिख लीजिए जरा। ना फरहान, ना ऋतिक शाहरुख, ना हिमेश, ना ओमपुरी सलमान, साइना अली की कार में, अली मतलब एल्डिहाइड और कार मतलब कार्बोक्सिलिक, की कार में फादर कलेक्टर, बेटा इंस्पेक्टर और अल्कोहल की मम्मी अल्काइन नहीं है, तो कौन है फिर बताओ, कौन है फिर? बेंजीन है। और ये जो एच लिखा है ना, इससे कंपेयर करा गया है, एच का कोई इंडक्टिव नहीं होता, ध्यान रखना, एच को सिर्फ कंपैरिजन के लिए लिया गया है।
एच के रेस्पेक्ट में ही बाकी ग्रुप की पावर निकाली गई है। ठीक है? तो ये होती है माइनस आई सीरीज़। और इसके बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात बता दूँ, आप जिस जिस बुक में देखेंगे उस उस बुक में अलग मिलेगी ये। कभी भी किसी भी बुक में आपको सेम नहीं मिलेगी। तो सर आपने जो लिखाई है वो बस इसी पे भरोसा करो, इसके अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। <laughs> मतलब अलग अलग किताबों से निकाल के जितने भी ग्रुप थे अरेंज करके उनको बना दी गई एक फाइनल, यही आपको याद करनी है, ठीक है? फटाफट से नोट कर लो। तो ये माइनस आई की, देखो प्लस आई में कोई दिक्कत नहीं है, प्लस आई में क्या ही दिक्कत है यार, कह रहे हैं सर इसकी भी बता दो, इसमें ट्रिक की ज़रूरत भी नहीं है, जहाँ ज़रूरत है वहाँ देखो ना ट्रिक, यहाँ क्या ज़रूरत है। कार्बन आता पीरियड टेबल में, फिर नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन, ये इसका हो गया ऑर्डर, ठीक। इसके बाद बस एक बीच वाला ये याद रखना तुम्हें कि सीओ माइनस आता है इसके बाद, carbon nitrogen oxygen CO minus, और यहाँ डिग्री से चल लो, थ्री टू वन खत्म हो गया, और यहाँ आइसोटोप हो गया, ठीक है। तो इसमें तो क्या ही ट्रिक चाहिए तुम्हें, जहाँ ज़रूरत है वहाँ याद करो। इसमें अलग अलग ग्रुप आ गए, कुछ भी कहीं भी आ गया, तो इसके लिए आप याद कर लो, नोट कर लो इसको। साहिबा का कहना है सर आपके नोट्स डीपीपी और पीवाईक्यू सफिशिएंट। बेटा इतना ही तो करना होता है, इतना ही करना होता है, इसके अलावा तुम्हारे पास टाइम भी नहीं है कि तुम कुछ और करो। आप सिर्फ़ और सिर्फ़, सिर्फ़ और सिर्फ़ एक बार अपने दिल पर हाथ रख के हम लोगों पर भरोसा कर लो, निराश नहीं होगे।